हेलो, मैं Geeta Negi Geeta Negi ki Duniya में आपका स्वागत है। आज मैं एक ब्यूटीफुल प्लांट के बारे में आपको बताऊंगी जिसकी लीव्स बहुत ही प्यारी हैं और हमेशा एवरग्रीन बना रहता है ये प्लांट, चाहे सर्दी हो चाहे गर्मी। ये है pendanus का प्लांट। इसको केवड़ा प्लांट भी कहते हैं। इसकी दो वैरायटीज़ होती हैं, प्लेन ग्रीन और एक ये वेरीगेटेड वाली। बहुत ही ब्यूटीफुल लीव्स लगती हैं इसकी। जब इस पर सूरज की रोशनी पड़ती है इसकी लीव्स में तो एकदम वाइब्रेंट सा लुक आता है। ऐसा लगता है कोई फुहारा सा खिला हुआ है, बहुत बढ़िया सा। ये अपने ये बेबीज़ भी देता रहता है, तो ये इसके बेबीज़ के मैंने ये प्रपोगेट किए हुए हैं छोटे छोटे बॉटल्स में, वेस्ट बॉटल से। इनमें बहुत अच्छे से ग्रो होते हैं क्योंकि इसकी रूट ज़्यादा गहरी या जल्दी ग्रो नहीं होती हैं, धीरे धीरे ग्रो होती हैं, तो ये छोटे से पॉट में भी अच्छे से ग्रो हो जाते हैं। तो ये, ये मदर प्लांट से मैंने कम से कम छः या सात प्लांट बना चुके हैं। तीन चार तो ये सामने ही दिख रहे हैं ये मेरी वीडियो में, और बहुत ही ब्यूटीफुल लगते हैं प्लांट और बिल्कुल हार्ड ही हैं। ज़्यादा इसको चाहे धूप में रख दो या छाँव में रख दो, जहाँ भी रख दो, अच्छे से ग्रो करते हैं। पानी भी ज़्यादा इसको पसंद नहीं है वैसे, मगर अगर इसकी लीव्स में इस मिस्टिंग करते रहते हो तो ये खुश रहता है प्लांट। ज़्यादा खाद की भी ज़रूरत नहीं है और एक ही प्लांटर में ये कम से कम चार पाँच साल चल जाता है, इसको बार बार रिपोर्ट करने की भी ज़रूरत नहीं है। तो इस प्लांट को ज़रूर ग्रो कीजिए, बहुत ही आपके गार्डन को एक ब्यूटीफुल लुक दे देगा। एक कॉर्नर में इसको लगा दीजिए तो ये कॉर्नर लुक बहुत ही प्यारा लगता है इसका। इसकी स्टेम में बेबीज़ रहते हैं, देखिए ये स्टेम है ना, जड़ें दिख रही हैं, ये इसके बेबीज़ हैं, बेबीज़ की जड़ें हैं। और ये ऊपर इसके बंच में ये बेबीज़ हैं ये। इसको जब खींचोगे ना प्यार, ज़रा धीरे से प्यार से खींचना, तो साथ में रूट भी आ जाती है इसकी, और इसको नया प्रोपोगेट कर दो, नया प्लांट। मगर ये बुशी रहे तो ज़्यादा अच्छा है। जब ये एक्स्ट्रा हो जाते हैं अगल बगल से, तब मैं निकाल के इसको प्रोपोगेट कर लेती हूँ और मल्टीप्लाई करती रहती हूँ ऐसी प्लांट को। भाई एक बार इसको ख़रीदना और महंगा भी नहीं होता, ज़्यादा से ज़्यादा सौ या डेढ़ सौ रुपये का प्लांट होता है। ये देखिए मैंने ईजी की बॉटल में इसको प्रोपोगेट किया हुआ है, कितना प्यारा लग रहा है, ऐसा लग रहा है ये बाल से हैं किसी फेस में लगे हुए। तो आप लोग भी इस प्लांट को ज़रूर लगाइए और मेरे।